Hello everyone, welcome to exam pass Kare. स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel exam pass kare. हमेशा की तरह आज के दिन की शुरुआत हम करेंगे हमारे इसी सेम कोट के साथ, उठो जागो और तब तक मत रुको जब तक कि लक्ष्य की प्राप्ति न हो जाए। यानी ये कोट हम सभी पर लागू होता है। अगर आप किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो आप जैसे ही सुबह उठते हो, चाहे आप कितने भी बजे उठो, 6 बजे, 4 या 5 बजे, तो उठते ही अपना पूरे दिन का एक लक्ष्य बनाइए कि आज पूरे दिन में आपको क्या पढ़ना है। उसको एक टाइम टेबल बनाइए और जब तक वो टाइम टेबल कंप्लीट ना हो जाए आपको सोना नहीं है। चाहे रात के 2 बजे, 12 बजे, कुछ भी बजे, आपको डेली आपने उठते ही जो आपने लक्ष्य बनाया है उससे आपको पूरा करना है, उसके बाद ही आपको सोना है। अगर आप इस तरीके से डेली अपना रूटीन लेकर चलते हैं तो आपका सिलेबस और आपके सब्जेक्ट सारे टाइम से पहले ही आपके कंप्लीट हो जाएंगे। और ये बात बोली है स्वामी विवेकानंद जी ने, जिनके जन्मदिन को हर साल हम 12 जनवरी को राष्ट्रीय युवा दिवस के रूप में मनाते हैं। ओके, तो चलिए आज हम डिस्कस करने वाले हैं 14 से और 15 जनवरी से बनने वाले जितने भी इंपॉर्टेंट हमारे करंट अफेयर के क्वेश्चन हैं वो सारे हम डिस्कस करेंगे। देखिए, हमने 2 दिन के बाद हम क्यों कर रहे हैं, क्योंकि कल हमने एक वीकली हमारी जो करंट अफेयर की क्लास होती है 8 से 14 की, तो हमने कल एक वीकली अपलोड की थी जिसमें हमने टॉप 40 प्लस जितने भी करंट अफेयर थे वो सारे हमने डिस्कस किए थे। इसलिए कल कुछ क्वेश्चन बच गए थे 14 तारीख के, वो इसमें मैंने ऐड कर दिए हैं और आज 15 के हमने सारे इसमें ऐड कर दिए हैं। और ये आपके जितने जो वनडे एग्जाम होते हैं उन सभी एग्जाम के लिए आपके लिए काफ़ी उपयोगी रहने वाले हैं। तो आपसे मैं एक रिक्वेस्ट करता हूँ कि अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो आप वीडियो को लाइक करके जाना और शेयर करके जाना। क्वेश्चन नंबर 1 है, भारतीय सेना दिवस आर्मी डे कब मनाया जाता है? 4 दिसंबर को, 8 अक्टूबर को, 15 जनवरी को या 1 फरवरी को? तो कब मनाया जाता है? हर साल 15 जनवरी को हम भारतीय सेना दिवस मनाते हैं। ये तो बात है 15 जनवरी को। 4 दिसंबर को हम क्या मनाते हैं? तो इसको मनाते हैं हम नेवी डे। ओके, ये आपको ध्यान रखना है। हर साल इंडियन नेवी डे 4 दिसंबर को। 8 अक्टूबर को तो इंडियन एयरफोर्स डे, ये आपको पता होना चाहिए। और 1 फरवरी को भारतीय तटरक्षक जो हमारा बल है, सेना है, उसका डे मनाते हैं हम 1 फरवरी को हर साल। तो ये इनके बाकी ऑप्शन हमने डिस्कस कर लिए हैं। अब देखिए, 15 जनवरी को हम क्यों मनाते हैं सेना दिवस? क्या हुआ था कि आपने सुना होगा ना कि एक फील्ड मार्शल थे और वे पहले वो लेफ्टिनेंट जनरल थे, KM Cariappa. जब इन्होंने भारतीय थल सेना का जो कमांडर का पदभार ग्रहण किया था तो उसके उपलक्ष्य में हर साल हम 15 जनवरी को सेना दिवस मनाते हैं। इनसे पहले कौन थे अंतिम अंग्रेज शीर्ष कमांडर? तो वो थे जनरल राय फ्रांसिस बुचर। ये भी आपको ध्यान रखना है। और 2022 में हम 74वां सेना दिवस मनाएंगे।
ये अब तक के जनवरी से हमने जो जो डिस्कस की हैं कि कौन कौन से इंपॉर्टेंट डे जनवरी में आए हैं वो सारे के सारे हैं। आप वीडियो को पॉज कीजिए और एक बार इन्हें पढ़ लीजिए। और ये भी है बाकी 11 जनवरी को 12 और आज 15 जनवरी को भारतीय सेना दिवस। तो आपको मैं साथ साथ आपकी मैं रिवीजन करवाता चलूंगा हर एक डे की। क्वेश्चन नंबर 2 है, अमेरिका में भारत के नए राजदूत कौन बने हैं? ऑप्शन नंबर 1 है मार्क रूट बने हैं, एरिक गॉर्सेटी बने हैं, विक्रम मिस्री बने हैं या प्रदीप कुमार रावत बने हैं। तो कौन बने हैं? तो एरिक गॉर्सेटी अमेरिका में भारत के नए राजदूत बने हैं, ये आपको ध्यान रखना है। अब देखिए मार्क रूट कौन है? ये अभी हाल ही में एक देश है नीदरलैंड, आपने सुना होगा, उसके ये चौथी बार प्रधानमंत्री बने हैं नीदरलैंड के। और नीदरलैंड की कैपिटल क्या है? तो एम्स्टर्डम। और ये एक यूरोप का देश है और क्या बोलते हैं इसकी जो करेंसी है वो यूरो है। विक्रम मिस्री पहले भारत के <clears throat> राजदूत थे चीन के अंदर। कहां पर? चीन के अंदर। लेकिन अब विक्रम मिस्री क्या बन चुके हैं? तो जो उपराष्ट्रीय सलाहकार हैं, सुरक्षा सलाहकार, वो ये बन चुके हैं। <clears throat> और प्रदीप कुमार रावत चीन में हमारे नए राजदूत बन चुके हैं, जिन्होंने विक्रम मिस्री का स्थान लिया है। जल मेट्रो परियोजना लागू करने वाला पहला शहर कौन सा बना है? मेरठ बना है, ग्वालियर, मंडी या कोची? तो कौन बना है? ऑप्शन नंबर डी कोची बना है जल मेट्रो परियोजना लागू करने वाला पहला शहर। अब हम बात करते हैं मेरठ। तो मेरठ कहां पर है? तो यूपी में आता है मेरठ। मेरठ में अभी कुछ ही टाइम पहले मेजर ध्यानचंद स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी यहां पर ओपन हुई है। ग्वालियर एमपी में आता है, जहां पर अभी जो होता है ना, आपने सुना होगा विश्व तानसेन उत्सव, उसका आयोजन ग्वालियर में किया गया। मंडी हिमाचल प्रदेश में आता है, जहां पर हमारे देश के प्रधानमंत्री मोदी जी ने सावरा कुड्डू जल विद्युत परियोजना वहां पर ओपन किया। सावरा कुड्डू जल विद्युत परियोजना कहां पर? हिमाचल प्रदेश के मंडी में। अब देखिए जो कोची है ये केरल का आपको पता होगा एक शहर है, जो जल मेट्रो परियोजना यानी वाटर मेट्रो प्रोजेक्ट वाला भारत का पहला शहर बन गया है। और इसका नाम क्या है? तो मुजरिस इसका नाम है। किसने बनाया? तो कोचिन शिपयार्ड लिमिटेड ने इसे बनाया है। और नावों को ही वाटर मेट्रो कहा जाएगा, ये आपको ध्यान रखना है। हाल ही में कौन से वार्षिक गोल्डन ग्लोब पुरस्कार 2022 का आयोजन किया गया है? 79 के, 75वें, 73वें या 80वें? तो कौन से का किया है? तो हाल ही में 79वें गोल्डन ग्लोब पुरस्कार 2022 का आयोजन किया गया है। अब देखिए <clears throat> ये 79वां था। अब थोड़ी सी हम बात करते हैं कि किसको क्या मिला है। जो बेस्ट फिल्म मिली है अवार्ड है वो मिली है the power of the dog. Best film musical या कॉमेडी के लिए West Side Story. Best actor का खिताब किन्हें मिला है तो रिचर्ड विलियम्स के रूप में किंग रिचर्ड के लिए will Smith को। बेस्ट एक्ट्रेस के लिए किन्हें मिला है तो निकोल किडमैन को मिला है। और ये बेस्ट एक्टर म्यूजिकल कॉमेडी में और ये बेस्ट एक्ट्रेस म्यूजिकल कॉमेडी में। तो बेस्ट एक्टर म्यूजिकल कॉमेडी के लिए किसे मिला है तो क्या नाम है, एंड्रयू गोरफील्ड को। और बेस्ट एक्ट्रेस का किसे मिला है तो कहाँ गया, रेचल जेगलर मारिया वास्केज को। तो ये गोल्डन ग्लोब अवार्ड की लिस्ट है जो भी हाल ही में 79वें का आयोजन किया गया। आप इस वीडियो को पॉज कीजिए और इन्हें एक बार थोड़ा सा ध्यान से पढ़ लीजिए, ठीक है। बाकी आपके आगे आने वाली वीडियो में इनसे मैं आपको बार बार रिवीजन करवाता रहूंगा, क्योंकि ये नाम यहाँ से उठाकर मैं किसी न किसी क्वेश्चन के ऑप्शन में डाल दूंगा और फिर आपको बताऊंगा कि ये कौन से क्वेश्चन से रिलेटेड है, ताकि आपकी चीज़ें लॉन्ग टर्म आपको वो याद रहेगी। हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2022 में कौन से देश ने टॉप किया है? सिंगापुर ने, जापान ने, या फिर दोनों ने, या फिलीपींस ने? तो किसने टॉप किया है? दोनों ने। सिंगापुर और जापान दोनों ने टॉप किया है हेनले पासपोर्ट इंडेक्स में। भारत की रैंक क्या है तो 83 रैंक है, और पहले कितनी थी तो 90 थी, यानी हमने 7 पायदान इसमें उछाल दी है, मतलब हमारी रैंक इंप्रूव हुई है पिछले बार से। देखिए जापान न्यूज में क्यों आया था? जापान ने दुनिया का पहला डुअल मोड व्हीकल बनाया है, ये आपको ध्यान रखना है। फिलीपींस न्यूज में क्यों आया था कि फिलीपींस ने अभी हाल ही में कानून बनाकर जो बाल विवाह है उस पर इन्होंने रोक लगा दी है फिलीपींस ने। ये देखिए क्या होता है कि ये अभी जो रिपोर्ट आई है हेनले पासपोर्ट इंडेक्स, ये 2022 की जो पहली तिमाही है, पहले 3 महीने उसकी रिपोर्ट आई है। पिछली बार हमारी रैंक 90 रैंक थी और अब की बार हमारी रैंक 83वां स्थान हमें मिला है। आपको भारत की भी रैंक याद रखनी है। मिशन अमानत हाल ही में कौन से सुरक्षा बल ने लॉन्च किया है? तटरक्षक बल ने, रेलवे सुरक्षा बल ने, भारतीय सेना ने या भारतीय नौसेना ने? तो किसने लॉन्च किया है? तो जो हमारी आरपीएफ है, रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स, इसने लॉन्च किया है मिशन अमानत। इसमें क्या कि अगर आपका ट्रेन में कोई सामान छूट जाता है या खो जाता है तो उसको वापस कैसे आप ले सकते हो, उसके लिए एक ये क्या बोलते हैं, एक मिशन है जिसका नाम है मिशन अमानत।
कुछ ही टाइम पहले रेलवे ने एक मिशन स्टार्ट किया था, आपको ध्यान हो तो, मेरी सहेली, क्या नाम था? मेरी सहेली। ये भी रेलवे सुरक्षा बल से संबंधित है। भारतीय सेना ने जो मध्य प्रदेश का जो मऊ है वहां पर एक क्वांटम प्रयोगशाला स्थापित की है। इसरो के नए चीफ किन्हें बनाया गया है? अतुल कश्यप को, एस सोमनाथ को, अशोक कुमार को या फिर विनोद कन्नन को। तो किसे बनाया है? एस सोमनाथ को इसरो का नया चीफ बनाया है। अतुल कश्यप न्यूज में क्यों आए थे? आपने सुना होगा ना कि अमेरिका भारत जो क्या बोलते हैं व्यापार परिषद है, उनका इन्हें अध्यक्ष बनाया है अतुल कश्यप को। अशोक कुमार को नेशनल स्वच्छ गंगा मिशन का महानिदेशक बनाया है। कौन? इन्हें अशोक कुमार को। विनोद कन्नन को जो एक एयरलाइंस है विस्तारा, उनका इसे नया सीईओ बनाया है विनोद कन्नन को, एयरलाइंस विस्तारा का। अब देखिए जो डॉक्टर एस सोमनाथ अभी जो इसरो के नए चीफ बने हैं, इससे पहले कौन थे? तो के सिवन थे। ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। रिन्यू बाई ने अपना ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया है? अगर आप इस शख्स को जानते हो तो आप इसका ऑप्शन आराम से क्लिक कर लोगे। ऑप्शन नंबर 1 है ऋषभ पंत ने को, सौरव गांगुली को, जिसान ए लतीफ को या फिर राजकुमार राव को। तो आपको पता है ये फोटो किसकी है? राजकुमार राव की। यानी राजकुमार राव को रीन्यू बाई ने अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। <clears throat> Rishabh Pant को जो उत्तराखंड सरकार है इन्होंने अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। सौरव गांगुली, ये आपको पता है कि अभी हाल ही में एक लखनऊ की नई टीम बनी है जो आईपीएल 2022 में खेलेगी। उनका जो एक मुख्य क्या बोलते हैं स्पॉन्सर है माई 11 सर्कल, ओके, जो ऐप है, उनका जो ब्रांड एम्बेसडर है वो सौरव गांगुली है। जिसान लतीफ़ को अभी हाल ही में जो एक पुरस्कार होता है जिसका नाम होता है रामनाथ गोयनका पुरस्कार 2021, वो जिसान लतीफ़ को मिला है। अली खान स्माइलोव कौन से देश के प्रधानमंत्री बने हैं? ऑप्शन नंबर 1 है Denmark, option number B Kazakhstan, Pakistan या नीदरलैंड। तो कौन से देश के बने हैं? तो कजाकिस्तान के नए पीएम बने हैं अली खान स्माइलोव। <clears throat> Pakistan अभी न्यूज में आया था, अपने नाम सुना सुना हुआ एक आयशा मलिक, जो पाकिस्तान के सुप्रीम कोर्ट की पहली महिला जज ये बनने जा रही है। नीदरलैंड हमने डिस्कस किया था, जो मार्क रूट है नीदरलैंड के, वो अभी इनके पीएम बने हैं चौथी बार, ये भी आपको ध्यान रखना है।
भारत के सबसे पुराने भालू जिसका नाम क्या है? गुलाबो, आप इसकी फोटो देख सकते हो, का अभी हाल ही में निधन हो गया, तो इसकी उम्र कितनी थी? 40, 97, 79 या 35। तो इसकी उम्र कितनी थी? 40 साल का था ये भारत का सबसे पुराना भालू, उसका नाम था गुलाबो। ये भी आपको ध्यान रखना है। अभी 79वें गोल्डन ग्लोब अवार्ड हुए थे, अभी हमने डिस्कस किया था। 2021 के लिए Tata literature life time achievement award, देखिए काफी बड़ा नाम है। पहले बात हो रही है 2021 के लिए टाटा के द्वारा literature live life time achievement award किसे मिला है? नमिता गोखले को, अनीता वछरदानी को, अनीता देसाई को या फिर हर्षोली मल्होत्रा को। तो किसे मिला है? अनीता देसाई को मिला है ये अवार्ड। ये इनकी फोटो है। नमिता गोखले को 2021 का जो साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला है इंग्लिश भाषा के लिए। अनीता वछरदानी, इनको भी साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला है, पर ये साहित्य अकादमी पुरस्कार नहीं, ये जो क्या बोलते हैं युवा राष्ट्रीय युवा साहित्य अकादमी पुरस्कार, बाल युवा, उसका पुरस्कार मिला है अनीता वछरदानी को। हर्षोली मल्होत्रा आप इसे जानते होंगे, जिन्होंने बजरंगी भाईजान मूवी में मुन्नी का किरदार निभाया था, हर्षोली मल्होत्रा। इन्हें भी हाल ही में जो भारत रत्न डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जो अवार्ड है 2022, वो इन्हें मिला है हर्षोली मल्होत्रा का। दोबारा बोलता हूँ, भारत रत्न डॉक्टर भीमराव अंबेडकर 2022 का पुरस्कार हर्षोली मल्होत्रा को मिला है। और ये तो बात की हमने इंग्लिश भाषा के लिए नमिता गोखले, हिंदी के लिए किसे मिला है तो वो आपको कमेंट करना है। उनका नाम स्टार्ट होता है दया से, आगे दो सब वर्ड और आएंगे, वो आपको कमेंट करने हैं। विश्व मत्स्य दिवस जो कि हर साल 21 नवंबर को मनाया जाता है, पर कौन से राज्य को 2021-22 के लिए सर्वश्रेष्ठ राज्य का पुरस्कार मिला है? आंध्र प्रदेश को, यूपी को, केरल को या फिर तेलंगाना को? तो किसको मिला है? आंध्र प्रदेश को। विश्व मत्स्य दिवस 2021 पर 2021-22 के लिए सर्वश्रेष्ठ राज्य का पुरस्कार आंध्र प्रदेश को मिला है। अब देखिए उत्तर प्रदेश ने किस चीज में टॉप किया था? अभी पुरस्कार की घोषणा हुई है, राष्ट्रीय जल पुरस्कार, मैं लिख देता हूं, राष्ट्रीय जल पुरस्कार 2020 में इसने टॉप किया है। एक आपने सुना होगा हेल्थ इंडेक्स जो हर साल नीति आयोग जारी करता है, उसमें सबसे बॉटम पर उत्तर प्रदेश है और सबसे टॉप पर कौन है? तो केरल है। जनधन के जितने जो खाते खुले हैं उसमें सबसे ज्यादा खाते कौन से राज्य में? तो उत्तर प्रदेश ने इसमें भी टॉप किया है।
केरल हमने डिस्कस कर लिया है हेल्थ इंडेक्स वाला। तेलंगाना जिसकी राजधानी क्या है? हैदराबाद। इसने अभी जितने सबसे ज्यादा जो शौच मुक्त गांव है, जिसे बोलते हैं ODF या शौच मुक्त, सबसे ज्यादा शौच मुक्त गांव, बात हो रही है यहाँ पर गांव की, उसमें टॉप किया है तेलंगाना ने। <clears throat> एक है श्यामा प्रसाद मुखर्जी अर्बन मिशन, इसमें भी टॉप किया है तेलंगाना ने, ये भी आपको ध्यान रखना है। एक देखिए जो क्या बोलते उड़ीसा है, <clears throat> Orissa का जिला है बालासोर, ये भारत का सर्वश्रेष्ठ समुद्री जिला बना है, ये भी आपको ध्यान रखना है। विश्व मत्स्य दिवस कब होता है? तो 21 नवंबर को होता है। जब हम बात करते हैं राज्य की तो उसमें आंध्र प्रदेश टॉप पर है और जिला में उड़ीसा का बालासोर जिला। ट्राइफेड आदि महोत्सव के लिए ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया गया है? विजय राज को, राजकुमार राव को, शेफाली वर्मा को या फिर मैरी कॉम को? ये फोटो किसकी है? ये मैरी कॉम की फोटो है। तो मैरी कॉम को ट्राइफेड आदि महोत्सव का ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। अब देखिए विजय राज एक एक्टर है, आपको पता है क्या, बॉलीवुड का एक्टर है विजय राज, और एक है वरुण शर्मा। वरुण शर्मा, इन दोनों को एक ट्रेवलिंग की कंपनी है EaseMyTrip.com, इसने अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है इन दोनों को। राजकुमार राव को हमने आज डिस्कस किया था री न्यू बाई का। शेफाली वर्मा को जो बैंक ऑफ बड़ौदा है, बैंक ऑफ बड़ौदा, इन्होंने अपना नया ब्रांड एंडोर्सर, देखिए मैं बात कर रहा हूँ ब्रांड एंडोर्सर की, ना कि ब्रांड एम्बेसडर की। तो बैंक ऑफ बड़ौदा ने शेफाली वर्मा को ब्रांड एंडोर्सर बनाया है। भारत का पहला डिजिटल खाद्य संग्रहालय कहां पर खोला गया है? तंजावर में, हैदराबाद में, गुरुग्राम में या फिर चेन्नई में? तो कहां पर खोला है? तंजावर में खोला गया है भारत का पहला डिजिटल खाद्य संग्रहालय। हैदराबाद काफी चीजों को लेकर न्यूज में था। पहला कि देश का पहला जो ओपन रॉक म्यूजियम है वो हैदराबाद में खुला है। दुनिया की सेकंड सबसे हाईएस्ट सिटिंग स्टेच्यू है वो हैदराबाद में बनी है। इसके अलावा हमारे जो आयुष मंत्री है सर्बानंद सोनोवाल, उन्होंने हैदराबाद में ही हार्टफुलनेस इंटरनेशनल योग एकेडमी उसकी स्थापना भी हैदराबाद में की है। गुरुग्राम हरियाणा का जिला है जिसमें भारत का पहला जो हेली हब है वो बनाया जाएगा गुरुग्राम में। चेन्नई तमिलनाडु की राजधानी है चेन्नई, और चेन्नई जो इंटरनेशनल जो सॉरी चेन्नई एयरपोर्ट है, हम बात कर रहे हैं एयरपोर्ट की, ये दुनिया की ग्लोबल लिस्ट में होने वाला भारत का एकमात्र एयरपोर्ट है जिसका नंबर कौन सी रैंक है, तो ये टॉप 10 में 8वें नंबर पर आता है पूरी दुनिया में।
तमिलनाडु के तंजावुर में भारत का पहला डिजिटल खाद्य संग्रहालय लॉन्च किया गया। किसने? केंद्रीय मंत्री पीयूष गोयल ने। कौन सा राज्य यूटी में मालदीव शैली का वाटर विला स्थापित किया गया? ये जो आप देख रहे हो फोटो, ये है मालदीव शैली का वाटर विला। असम में, तमिलनाडु में, पुदुचेरी में या फिर लक्षद्वीप में? तो किसमें स्थापित किया गया है? ऑप्शन नंबर डी, लक्षद्वीप के अंदर। देखिए असम न्यूज में क्यों आया था? एक राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन है, नेशनल हेल्थ मिशन, जिसका नाम है निरामय योजना, ये असम ने लॉन्च की है। ओके, पुदुचेरी में अभी 25वां जो राष्ट्रीय युवा महोत्सव है उसका आयोजन पुदुचेरी में किया जाएगा। और राष्ट्रीय युवा दिवस हर साल हम 12 जनवरी को मनाते हैं, स्वामी विवेकानंद जी की जन्मदिन पर। ये जो लक्षद्वीप के प्रशासक है प्रफुल्ल खोड़ा पटेल, ये भी आपको ध्यान रखना है। तो ये थे हमारे 14 और 15 जनवरी से बनने वाले जितने भी जो 15 से 15 टॉप इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चन। अगर आप इनकी रिवीजन करना चाहते हो या फिर आप पीडीएफ चाहिए तो आप हमारा ब्लॉग है www.exampasskare.com, इसको विजिट कर सकते हो। इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर करना। तो कल मिलते हैं सुबह ठीक 6 बजे, तब तक के लिए ऑल the best. जय हिंद, जय भारत।